मुझे बहुत हसी आई वो पूरा इंटर्व्यू देखके जहाँ पर वो यह कह रही है कि पेड ट्रोलर्स है यह पेड का जो शब्द है वो स्वारा भासकर से जादा तो कोई नहीं जानता मैसी पहली बात तो जब हम बॉलीवूड को बॉयकॉट करने की बात करते हैं तो स्व प्रदान मंतरी हम चुनते हैं मख्य मंतरी हम चुनते हैं महानायक हम बनाते हैं बड़े-बड़े हीरो-हीरोईन हम सर पे बिठाते हैं हमें खरीदने की जनता को, आम आदमी को, जनता को खरीदने की इनकी किसी की हैसियते न निताओं की, न बॉलिवूड स्टार्स की इनका फ्लॉप होना तय है मैं आज बॉलिवुड की फिल्मों का लगातार बाइकॉट हो रहा है और इसी के चलते बॉलिवुड की ही अभिनेतरी सुवरा भासकर का एक हालिया में एक इंट्यूवी सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि यह जो ट्रोल्स है या फिर बॉइकॉट है इसका फिल्मों त्रेटा बहुत सारी लोगों के साथ में लोग बरबड़ता करते हैं महिलाओं पिक भीगात हैं मुझे बहुत हसी आया इंट्रव की पेड्रोल раз है यहां पेड का शब्ध सुरा भासकर से जादा टो कोई जानता मैसी क्योंकि जितना पिजब यब य आपको देश के खिलाब बोलना हो चाहे वो शाहिनवाक की बियानी हो चाहे आपको आप अचानक से रातोराक किसान बन जाते हो तो वह एक ही ना मुझे यादताता स्वरा भासकर. तेसमें चलती नहीं है सो करोड की किटी में ये है नहीं बॉलीवूड की अस्तित्व में बात करें तो एक अस्तित्व बॉलीवूड में उनका कुछ है नहीं इतनी बड़ी कोई हिरोईन नहीं है कि अगर अपने दम पे कोई फिल्म बना लें और बिना साइड आर्टेस्ट या इस तरह का रोल की उनके फिल्म बहुत अच्छी चलिए और पान्सो करोड रुपे कमा लें जैसे कश्मीर फाइल से बहुत बड़े-बड़े स्टार्स नहीं रहे हो लेकिन पान्सो करोड के उपर फिल्म चली सबसे बड़ी बात कि जो मैंने पूरा इंटर्व्यू देखा उन्होंने एक कॉमेडी सा एक इंटर्व्यू किया है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि जो लोग है जो हमारे खिलाफ बोलते हैं वो पूरी ब्रिगेड है उन ब्रिगेट को पैसे भी दिये जाते हैं और एक छोटी सी उनकी गैंग है जो पैसा कमाती है इससे और हमारा बॉयकॉट करके पहली बात तो जब हम बॉलीवूट को बॉयकॉट करने की बात करते हैं तो स्वरा उसमें आती नहीं है कि स्वरा बॉलीवूट का हिसा नहीं है बॉयकॉट तो उनका कर रहे हैं जिन्होंने इस सुषान सिंग राजपूत पे बोला नहीं सुषान जो इतना बड़ा इंटर्व्यू कर रहे ही थी उसमें एक लाइन सुषान के बारे में बोल देती तो हमें अच्छा लगता कि नहीं देखो आप प्रिधानमंत्री जी को पसंद नहीं करते हैं आप उनके खिलाफ बोलिये आप किसी पटिकुलर नेता ये नेतरी को बहुत पसंद करते हैं आप उनकी तारीफ करिए जब आप देश के खिलाफ बोलने लगते हैं और पूरे इंटर्व्यू में एक शब्द जो मैं बार- और पार सवरा भास कर ले रहें, एक हो बारा करनी कि देखे बोलिवूड ने बहुत कुछ सिखाया है, बॉलिवूड थो हमेशा एक्व्यलेटी की बात करता है, तो अगर बॉलिवुड इक्वालिटी की बात करता है, तो दो फिलमें ऐसी भीं जाय है, जहां पर दूस्रे अगर प्रोडक्शन हाउस न जला दिया जाए तो मेरा नाम प्रीती नहीं इसलिए क्योंकि हिंदू इतना टॉलरेंट है आप एक्वैलिटी की बात करते ही नहीं है आप शिव जी का मज़ाक उड़ा सकते हैं आप इंदू देवत देवताओं की ट्रोलिंग दिखा सकते हैं आ कि देश की जनता को सुशान सिंग राजबूत के बाद यह समझाया कि भाईया यह फेक लोग हैं यह नकली मेकप के साथ साथ नकली लोग हैं तो सारा भासकर का पूरा इंटर्विव तना जूटा इंटर्विव था किसी भी चैनल पर बैट जाओ पनौती कहते हैं तो जिन चैनल पर बैटके यह इंटर्विव भी दे देती हैं वो चैनल विचारा पनौती हो जाता है स्वारा भासकर के साथ अगर हम बात करें बॉयकॉट बॉलिवुट की तो बॉयकॉट बॉलिवुट को लेकर आज जनता जो है वो थमने का नाम में ले रही है शूशल मीडिया पर लगातार फिल्मों का बॉयकॉट होता हुआ दिखाई दे रहा है और अब नंबर लग रहा है रनबीर और आलिया कि फिरिम भ्रमास्तर का जो तरीके से वीडियो और बयान बाइरल हो रहे है आलिया भटके जिसमें वो यह कहती है कि नहीं पसंद तो मत देखिए मुझे देखे अभी एक फिल्म आई थी दो बारा तापसी पन्नों का उसमें देख देख थी हमराक कश्य बगल में खड़े थे तापसी पन्नों ने इंटर्व्यू में जनलिस्त थी उन्होंने को सवाल पूछा तो उन्होंने का प्लीज हमारी फिल्म को बॉयकॉट करिएगा वो हमने तो इनको पांसो कुरूर की फिल्में दी है हम जनता इनके हम इस एक्टरस को इतना मानते हमने इतना प्यार दिया इतना सम्मान दिया हमने सर पे बिठाया हुआ है इसलिए इनकी इतनी हिम्मत होती है कि आज ये जनता के खिलाब बोलते है इनकी क्या है सिए जनता के ख तो तापसी पन्नोमी ने जो रिक्वेस्ट किया था वो ड्रामा करते हुए कि प्लीज हमारी फिल्मे मत देखो जन्ता ने का रहे तापसी दीदी ने का है आप तो में फिल्मे देखने जाएंगे नी वो फिल्म भी हट गई अब इसके बाद आप जुस फिल्म का नाम ले रहे अलिया भाटने को दिन पहले ही आ अलिया रहा अलिया बद घकाने लगा चुकंखिया जो वह ऐसे फिल्में जिसमें जिसमें ऐसे पार्ट को दिखाये जाता हुए जो बिलकुल fake होता है हिंदु देवतयों को गाली देते रही है शब्द बोलते रही है उनको लिज्व पार्टूसचर और स्ट्रप्छर में दिखाते रही है लेको तर वुज सफ़ स्विकार करती है जनता उनको मानती है सर आखों पर बिठाती है और इनको फ्लॉप कर देती है कुछ दिन पहले अर्जुन कपूर अर्जुन कपूर ने एक बयान दिया इनकी हिम्मत देखिए मैसी इनकी हैसियत देखिए कि यह जनता को यह चालेंज कर रहे हैं कि भई मतलब आप हमने बहुत टॉलरेट किया है यह हमारी डीसेंसी थी यह हमारी डीसेंसी थी कि आपके जैसे फेक हीरो हीरोनों को हम इतने सालों तक अपने सर पे बिठा के रख गए इतने सारे लोग सब नेपोटिसम के प्रोड़क्ट मतलब अगर पिता फिल्म लॉंच ना करें तो पेटा फिल्म में आये ही ना एक भी ऐसी फिल्म नहीं है जो अपने बल्बूते पे किसी और के प्रोड़क्शन हाउस की फिल्म बनी हो और उसमें पांसो क्रोड की किटी में आये हो खुद के प्रोड़क्शन हाउस सो के उड़ते हैं और कैते पापा पापा मेले एक फिल् अब वो जमाना चला गया, जो लोग वहाँ पे सुशान सिंग राजपूत में धाई साल चुप रहे हैं, आप जनता उन से चुन-चुन के बदला ले रही है, हमारा इनसे कोई है, किसी का भी जनता का भी कोई व्यक्तिगात, इनसे कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन हम यह दे पूरे देश से जो लोग आते हैं, आप उनसे कॉमपटिशन रखते हैं, आप उनको फिल्में नहीं देते हैं, फिल्में आपके अपने ही गोमफिर के वही पांच खांदान के लोगों को देखते हैं, जिस आटिट्यूट में अर्जुन कपूर का वो एक इंटर्व्यू है उसको देखने के बाद तो मुझे लगता है कि नेक्स बारे उसी दिन मैंने काता है अर्जुन कपूर की है, आप अर्जुन कपूर की कोई फिल्म आए, वो नहीं चल सकती, उसी तरह आले भट की कोई फिल्म आए, अगर आप जनता को चैलेंज करते हैं, तो आप समझ लिज जो कि इस फिल्म में नजर आने वाले हैं, ये दोनों ही अब मंदिर के चक्कर लगा रहे हैं, मंदिरों में जा रहे हैं, जिसको लेकर आप जनता ये कह रही है, कि यही रनबीर कपूर, जो अभी कुछ सालों पहले एक वीडियो वारल हो रहा है, जिसमें ये कहते हैं कि मैं ब की फलवर हूँ, आज वो मंदिरों में जाकर हिंदों को भटकाने का प्रयास कर रहे हैं, देखें, बॉलिवूड वाले इतने बड़े नोटंकी भाज हैं, वैसी इनको समझ में आ गया है कि देश में जो वो हिंदुतों और वो एक सैफरोन और वो एक नारंगी रंग चल र को भटकाने की स्वराज का कलर वही, हमारे आजादी का कलर वही, हमारे तिरंगे का कलर वही, लेकिन भगवा के अंडर में जो आप नहीं आ रहा है, उसकी फिल्में नहीं चलेंगी इनको समझ में आ गया है, तो यह नोटंकी बास जगे-जगे जाके मत्था टेक रहे हैं, लेकिन कल तक पटिकुलर एक ही जगे जाते थे, अब अचानक से मंदिर मंदिर जाते हैं, अब कोई मंदिर नी छोड़ते हैं, अभी तो रक्षा बंदन से पहले अक्षे कुमार जी बनारस गए, वहाँ पे गंगा जी में स्टंट किया, गंगा जी से कूद के, वह नाव पे खड़े थे और वहाँ से कूद के, उन्होंने गंगा जी में नहाए, वहाँ दर्शन किया, लोग विश्वनात मंदिर गए, कुछ दिन पहले मैंने देखा कि आलिया बटर निमीर कपूर भी काशी विश्वनात गए, बनारस गए, मंदिर डूंडे जा रहे हैं, कहां कहां म बॉलिवूड के नौटं की बास कलाकार भी है, जैसे ही इनकी फिल्म आने वाली होती है, यह अचानक से 2-3-4 दिन पहले सब मंदिरों में जाके दिखाते हैं, जबकि आज तक जो फिल्में बनाते आए हैं, या जब बॉलिवूड में ऐसी फिल्में बनती हैं, अरे आपको सनातन धर्म से इतना प्यार है, तो 5 अगस 2020 को जब राम मंदिर बना, तो देख लिजे आलिया भट और इनका कोई ट्वीट है क्या, राम जी के लिए कोई ट्वीट है क्या, कौन सा सनातन धर्म, आप मंदिर जाते रहें, यह कोई प्रॉब्लम नहीं है, जनता को भी पता है कि इनकी फिल्में आने से पहले कैसे फ्लॉब करनी है? यह बाहर का भी कौन दे रहा है इनको पैसे की, किसकी इतनी हैसियत है जो जनता को खरीद सके? प्रधान मंतरी हम चुनते हैं, मुख्य मंतरी हम चुनते हैं, महानायक हम बनाते हैं, बड़े-बड़े हीरो-हीरोईन हम सर पे बिठाते हैं, हमें खरीदने की जनता को आम आदमी को जनता को खरीदने की इनकी किसी की हैसियते न निताओं की न बॉलिवूड स्टार्स की, इन इनका फ्लॉप होना ते है